नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको ba 2nd year के 4th semester में आपका जो सब्जेक्ट है education यानी कि शिक्षा शास्त्र, उसके अंदर कौन-कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा। सो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में अच्छे से पता चल सके। और जो भी स्टूडेंट ba 2nd year के अंदर है, जिनका 4th semester के एग्जाम होने वाला है या फिर 4th semester के एग्जाम चल रहा है, वो लोग कमेंट करके जरूर बताएं कि नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर उनको किस सब्जेक्ट के ऊपर चाहिए। तो दोस्तों आइए बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं और सबसे पहले अति लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न तीनों तरह के प्रश्नों के बारे में बताऊंगा जो आपके एग्जाम के अंदर आएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग अति लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो अति लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाती है, यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, अधिगम के गौण नियमों के नाम लिखिए। पहला क्वेश्चन कह रहा है जो अधिगम होता है, यहाँ पे आपको अधिगम के गौण नियमों के नाम लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रयोगात्मक विधि की उपयोगिता लिखिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो प्रयोगात्मक विधि होता है, यहाँ पे आपको प्रयोगात्मक विधि की उपयोगिता लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, अर्जित अभिप्रेरक का क्या अर्थ है। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो अर्जित अभिप्रेरक होता है, यहाँ पे आपको अर्जित अभिप्रेरक का अर्थ बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, अभिप्रेरणा के सिद्धांत लिखिए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो अभिप्रेरणा होता है, यहाँ पे आपको अभिप्रेरणा के सिद्धांत के बारे में लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, उपाख्यान विधि क्या है। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है कि उपाख्यान विधि क्या है, यहाँ पे आपको उपाख्यान विधि के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रयोगात्मक विधि के चार तत्व लिखिए। छठा क्वेश्चन कह रहा है जो प्रयोगात्मक विधि होता है, यहाँ पे आपको प्रयोगात्मक विधि के चार तत्व लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति के पांच लक्षण लिखिए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है कि मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति जो होता है, यहाँ पे आपको मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति के पांच लक्षण लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रतिभाशाली बालक किसे कहते हैं। आठवां क्वेश्चन कह रहा है कि प्रतिभाशाली बालक किसे कहते हैं, यहाँ पे आपको प्रतिभाशाली बालक के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है, वैयक्तिक भिन्नताओं का महत्व बताइए। नौवां क्वेश्चन कह रहा है जो वैयक्तिक भिन्नता होता है, यहाँ पे आपको वैयक्तिक भिन्नता का महत्व बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रेरणा का क्या अर्थ है। दसवां क्वेश्चन कह रहा है कि प्रेरणा का क्या अर्थ है, यहाँ पे आपको प्रेरणा का अर्थ बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, संवेग की उपयुक्त परिभाषा दीजिए। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो संवेग होता है, यहाँ पे आपको संवेग की उपयुक्त परिभाषा देना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका अति लघु उत्तरीय प्रश्न का लास्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, यानी कि बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, मानसिक स्वास्थ्य की विशेषताएं बताइए। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है कि मानसिक स्वास्थ्य की क्या विशेषता होती है, यहाँ पे आपको मानसिक स्वास्थ्य की विशेषता बताना है। तो ये टोटल आपके बारह क्वेश्चन हो गए जो आप अति लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। अब आगे हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, मनोविज्ञान की अवधारणा स्पष्ट कीजिए। पहला क्वेश्चन कह रहा है जो मनोविज्ञान है, यहाँ पे आपको मनोविज्ञान की अवधारणा स्पष्ट करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, शिक्षा मनोविज्ञान के अर्थ की विवेचना कीजिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो शिक्षा मनोविज्ञान है, यहाँ पे आपको शिक्षा मनोविज्ञान के अर्थ की विवेचना करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, अंतर्दर्शन पद्धति के क्या गुण एवं दोष होते हैं। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि जो अंतर्दर्शन पद्धति होता है, यहाँ पे आपको बताना है कि अंतर्दर्शन पद्धति के गुण क्या होते हैं और उसके दोष क्या होते हैं। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रश्नावली पद्धति के प्रमुख लक्षणों की विवेचना कीजिए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है कि जो प्रश्नावली पद्धति होता है, यहाँ पे आपको प्रश्नावली पद्धति के प्रमुख लक्षणों की विवेचना करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, विकास का क्या अर्थ है। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है कि विकास का क्या अर्थ है, यहाँ पे आपको विकास का अर्थ बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, वृद्धि एवं विकास को परिभाषित कीजिए। छठा क्वेश्चन कह रहा है जो वृद्धि एवं विकास होता है, यहाँ पे आपको वृद्धि एवं विकास को परिभाषित करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, मानसिक विकास का क्या अर्थ है, मानसिक विकास की प्रमुख विशेषताएं क्या है। सातवां क्वेश्चन कह रहा है कि मानसिक विकास का क्या अर्थ है, यहाँ पे आपको मानसिक विकास का अर्थ बताना है और आगे आपको मानसिक विकास की प्रमुख विशेषताएं बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भाषा के प्रमुख दोषों का वर्णन कीजिए, बालक के वाणी में सुधार हेतु कुछ सुझाव दीजिए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो भाषा होता है, यहाँ पे आपको भाषा के प्रमुख दोषों का वर्णन करना है और जो बालक की वाणी होती है, यहाँ पे आपको बालक के वाणी में सुधार हेतु कुछ सुझाव देना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है, अधिगम स्थानांतरण के विभिन्न प्रकारों की व्याख्या कीजिए। नौवां क्वेश्चन कह रहा है जो अधिगम स्थानांतरण होता है, यहाँ पे आपको अधिगम स्थानांतरण के विभिन्न प्रकारों की व्याख्या करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, सीखने के नियमों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है कि सीखने के जो नियम होता है, यहाँ पे आपको सीखने के नियमों को संक्षेप में वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, अभिप्रेरणा क्या है स्पष्ट कीजिए। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है कि अभिप्रेरणा क्या है, यहाँ पे आपको अभिप्रेरणा के बारे में बताना है और इसको स्पष्ट करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, अच्छी स्मृति की विशेषताएं बताइए। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है कि जो अच्छी स्मृति होती है उसकी क्या विशेषता होती है, यहाँ पे आपको अच्छी स्मृति की विशेषता बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तेरहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रत्यक्षीकरण का शिक्षा में क्या महत्व है। तेरहवां क्वेश्चन कह रहा है कि जो प्रत्यक्षीकरण होता है उसका शिक्षा में क्या महत्व है, यहाँ पे आपको प्रत्यक्षीकरण का शिक्षा में महत्व बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौदहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, चिंतन से क्या अभिप्राय है। चौदहवां क्वेश्चन कह रहा है कि चिंतन से क्या अभिप्राय है, यहाँ पे आपको चिंतन के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पंद्रहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, तर्क के सोपानों को स्पष्ट कीजिए। पंद्रहवां क्वेश्चन कह रहा है जो तर्क होता है, यहाँ पे आपको तर्क के सोपानों को स्पष्ट करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सोलहवां क्वेश्चन दिया हुआ है और लघु उत्तरीय प्रश्न का लास्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, अच्छी आदतें किस प्रकार विकसित होती है। यहाँ पे आपको बताना है सोलहवें क्वेश्चन में कि जो अच्छी आदतें होती है, अच्छी आदतें किस प्रकार विकसित होती है। तो ये टोटल आपके सोलह क्वेश्चन होंगे जो आपसे लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछेंगे। अब आगे हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन की विभिन्न विधियों का वर्णन करिए तथा उनकी सीमाएं बताइए। पहला क्वेश्चन कर रहा है कि जो शिक्षा मनोविज्ञान होता है, यहाँ पे आपको शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन की विभिन्न विधियों के बारे में बताना है और उनकी सीमाएं बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, विकास का क्या अर्थ है, विकास की विभिन्न अवस्थाओं और इसकी विशेषताओं का वर्णन कीजिए। दूसरा क्वेश्चन कर रहा है जो विकास है, यहाँ पे आपको सबसे पहले विकास का अर्थ बताना है, उसके बाद आगे आपको विकास की विभिन्न अवस्थाओं और इसकी विशेषताओं का वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, पावलोव से संबंध प्रतिक्रिया सिद्धांत की व्याख्या कीजिए तथा इसके शैक्षिक महत्व पर प्रकाश डालिए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि जो पावलोव है, यहाँ पे आपको पावलोव से संबंध प्रतिक्रिया सिद्धांत की व्याख्या करना है और इसके शैक्षिक महत्व पर प्रकाश डालना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, अभिप्रेरणा क्या है, अभिप्रेरणा के किसी एक सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है कि अभिप्रेरणा क्या है, यहाँ पे आपको सबसे पहले अभिप्रेरणा के बारे में बताना है, उसके बाद आगे आपको अभिप्रेरणा के किसी एक सिद्धांत की व्याख्या करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, वैयक्तिक विभिन्नता से आप क्या समझते हैं, इसके विभिन्नताओं के आयामों का वर्णन कीजिए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है कि वैयक्तिक विभिन्नता क्या होता है, यहाँ पे आपको वैयक्तिक विभिन्नता के बारे में बताना है और इसकी विभिन्नताओं के आयामों का वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रतिभाशाली बालक किसे कहते हैं, इस प्रकार के बालकों की विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। छठा क्वेश्चन कह रहा है कि जो प्रतिभाशाली बालक होते हैं, प्रतिभाशाली बालक किसे कहते हैं, यहाँ पे आपको प्रतिभाशाली बालक के बारे में बताना है और इस प्रकार के बालकों की विशेषताओं का उल्लेख करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, समायोजन का क्या अर्थ है, इसकी प्रक्रिया को स्पष्ट कीजिए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है कि जो समायोजन होता है, यहाँ पे आपको समायोजन का अर्थ बताना है, उसके बाद आगे आपको समायोजन की प्रक्रिया को स्पष्ट करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का लास्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, स्मृति से आप क्या समझते हैं, इसके विभिन्न तत्वों और प्रकारों का उल्लेख कीजिए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है कि स्मृति से आप क्या समझते हैं, यहाँ पे आपको सबसे पहले स्मृति के बारे में बताना है, उसके बाद आगे आपको इसके विभिन्न तत्वों और प्रकारों का उल्लेख करना है। तो दोस्तों टोटल आपके आठ क्वेश्चन हो गए जो आपसे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो के अंदर मैंने आपको लघु उत्तरीय प्रश्न, अति लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न तीनों तरह के प्रश्नों के बारे में बता दिया। आप इन तीनों तरह के प्रश्नों को नोट कर लीजिए और किसी किताब से सीरीज से मिलाकर के याद कर लीजिए। तो दोस्तों आज इस वीडियो को मैं पे स्किप करता हूँ, मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट question paper किस टॉपिक ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।